और लेटिस्ट न्यूज यूट्यूब पर देखने के लिए सब्सक्राइब करें सत्यमेव न्यूज नमस्कार सत्यमेव न्यूज मैं आपका स्वागत और मैं हूँ आपके साथ अंकित मातुर इस वक्त की बड़ी और खास काबर आ रही है बड़ोत से जहां ग्राम पंचायत कारोडा की नव निर्वाचित महिला सरपंच सुरेखा जांगिड के उदनवास इस्तित घर पर देर रात को करीब 9 बच कर 30 मिनट पर अग्यात लोगों ने घर में खुस कर फाइरिंग कर दी है बदवाशों द्वारक किये गई फाइरिंग में महिला सरपंच सुरेखा जांगिड घायल हो गई है जिसको बैरोड के नीजी चिकिस साले में भरती करवाय गया है तो ही सूचना बर पाहुची बैरोड थाना पुलिस और बैरोड डियस पी अतुल साहू थाना प्रभारी जितेंदर सिंग सौलंकी ने मौके पर पाहुच कर पारिजनों से घटना की जानकारी ली बाद में पुलिस अधिकारियों ने बहरोड चिकिस साले में पहुचकर घटना में घायल महिला सरपंच सुरे का जांगिर का बयान लिया सरपंच पर फाइरिंग के घटना की जानगारी शेत्र में आग की तरह फैल गई तो सरपंच के घर पर ग्रामिडों की भीड रही बढ़ते अपरादों पर अंकुष लगाने के लिए बढ़ोद में पुलिस चौकी खोलने की भी मान की है और फिलाल इस खास कबर बस इतना ही प्रदेश की तमाम छोटी बड़ी खबरों के लिए देखते रही है सत्यमेव व्यूज और मुझे यानिक अंकित मात्र को दीजिये जाए तब तक के लिए नमस्कार